तो हेलो फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सब सही होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट श्याम। तो आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। आज हम चल रहे हैं अपना कापसहेड़ा बॉर्डर, क्योंकि ये जो नए वाला बाईपास बना है जिसको द्वारका एक्सप्रेसवे बोलते हैं, तो ये मैं काफ़ी टाइम बाद यहाँ गया हूँ। तो मैंने सोचा कोई नहीं, आज का यहीं ब्लॉग बनाते हैं। तो देखते हैं आज का, क्योंकि जब मैं पहले यहाँ से अप डाउन करता था तो बहुत ही कंजस्टेड एरिया था यार गाइस, सीरियसली बता रहा हूँ, इतना कंजस्टेड एरिया था, धूल मिट्टी डस्ट, रोड टूटा फूटा, वन वे लाइन, मतलब इतना परेशान होता था। बट अब देखते हैं, अब हमारे गडकरी साहब ने बनवाया है, बहुत बढ़िया, मोदी जी ने उद्घाटन वगैरह कर दिया है। तो देखते हैं कितना अच्छा है। काफ़ी उसे सुना है कि बढ़िया बना दिया, बढ़िया बना दिया। तो आज अपना खुद ही लाइव जाके देखते हैं क्या है क्या नहीं। लेकिन गाइस देखो अच्छा ही बना रखा है, मेरे को तो बहुत अच्छा लगा। ये जो फ्लाईओवर आ रहा है, आई थिंक ये हरियाणा से आ रहा है, और ये अपना वाया दिल्ली होते हुए गुड़गांव, आई थिंक सो. अब ये अंडरपास देखो गाइस, जब हम पहले जाते थे तो तीन, तीन या चार लाइन खुली हुई थी अंडरपास की, दो इस साइड की, दो उस साइड की। अब देखो दो दो और बना दिए हैं तो छः हो गए, यानी छः क्यों आठ हो गए ना आई थिंक सो. तो मेरे हिसाब से चार लाइन का इधर, चार लाइन का दूसरी साइड, आठ लाइन का हाईवे बनेगा। बढ़िया बना दिया है। देखो गाइस, मतलब सीरियसली अभी अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहा है, लेकिन फिर भी बढ़िया ही है। देखते हैं कितना क्या है, कहाँ तक बना है ये रोड, कहाँ तक नहीं। मैंने तो, मैं सीरियसली बताऊँ तो करीब करीब डेढ़ या दो, डेढ़ साल पहले आई थिंक आया था, बट अब काफ़ी टाइम बाद आया हूँ। देखते हैं क्या है क्या नहीं इसमें आगे। ये अंडरपास से बाहर निकल, अच्छा यहाँ अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहा है, ठीक है गाइज। तो ये भी अभी डाइवर्ट कर रखा है हाल फिलहाल के लिए, बाकी ये जब कंस्ट्रक्शन पूरा हो जाएगा तो ये बिल्कुल सीधा बना देंगे। तो बोला गया है कि यहाँ से मतलब क्या नाम है अपना, ये जहाँ से आ रहा है बहादुरगढ़ से आई थिंक, वहाँ से लेके गुड़गांव जो है 20 मिनट आई थिंक बताया गया, 20 से 40 मिनट में बंदा इजीली आ जाएगा। अदरवाइज़ अगर अंदर से आते हैं तो यार मतलब कि यूँ मान के चलो, अगर बहादुरगढ़ से हम गुड़गांव जाएंगे तो लगभग लगभग मेरे हिसाब से बंदा कितना भी कैसा भी रफ एंड टफ चला ले, कैसा भी चला ले, डेढ़ घंटा तो कहीं नहीं है, मरे से मरा डेढ़ घंटा तो है, विदाउट मतलब हाईवे को यूज़ करे हुए नॉर्मल जो रोड है, क्योंकि रेड लाइट इतना, दिल्ली में आने के बाद तो जाम इतना भैया, बस दिल्ली के जाम से तो तोबा तोबा भाई साहब। बाकी देखो गाइज, मतलब इधर सर्विस रोड दे रखा है, तो सर्विस रोड भी अब बढ़िया ही बना दिया। जब पहले कभी इसमें आते थे साइड में जो सर्विस रोड है उस पर से जाना पड़ता था, ये अंडर कंस्ट्रक्शन था, यहाँ पे बैरिकेड लगा रखे थे, यहाँ मतलब कुछ नहीं था। तो इधर तीन लाइन इधर हो गई, तीन लाइन उधर, छः लाइन का हो गया ये हाईवे। और साइडों में एक एक लाइन की अपनी, जिसको सर्विस रोड बोल देते हैं।
वो दोनों साइड दे रखा है। तो गाइज़ काफ़ी चौड़ा बना दिया है, मतलब कि बहुत, क्या बताऊँ यार, बहुत अच्छा है। तो मैं तो सही सीरियसली बता रहा हूँ, डेढ़ साल बाद आया हूँ और डेढ़ साल बाद आने के बाद भी मतलब यार सीरियसली बहुत ज़्यादा बराबर में एयरपोर्ट चल रहा है अपना, इंदिरा गांधी एयरपोर्ट। तो आ, मतलब अब सही कर दिया है यार अगर देखा जाए तो। पहले तो एयरपोर्ट ये अभी बाउंड्री इतनी ऊपर नहीं थी, आ, मतलब जब हम अप एंड डाउन करते थे, गुड़गांव जॉब करते थे तो उस टाइम तो मतलब नीचे थी, बस में जाते थे तो बस में तो साफ दिखते थे एयरप्लेन वगैरह। तो करीब करीब इसको भी आई थिंक लॉकडाउन से पहले ही इसकी बाउंड्री ऊपर करी है जस्ट। ये एंबुलेंस एनी टाइम दोनों साइड में खड़ी रहती है, ये मैंने पता करा था किसी भाई से रुक कर, तो कह रहे हैं यहाँ एनी टाइम एंबुलेंस रहती है कि इंसिडेंस हो जाए, कोई एक्सीडेंट हो जाए, कुछ भी मिस हैपनिंग किसी के साथ हो जाए तो दोनों साइड में, एक इस साइड में रहेगी एक उस साइड में रहेगी, दोनों साइड एंबुलेंस रहती है यहाँ एनी टाइम। तो ये भाई रॉन्ग साइड आ रहा था, सेब वाला कह रहा भैया सेब ले लो, सेब ले लो। मगा भाई तेरे सेब के चक्कर में अपने सेब लेने के देने पड़ जाएँगे। <laughs> ये अपना कट यहाँ के लिए है, बिजवासन के लिए। तो सही है गाइस, मतलब अब तो बहुत बढ़िया कर दिया है, वरना पहले तो सीरियसली गाइस इतने गड्ढे वगैरह, मतलब इतना वो था और डस्ट इतना रहता था, टूटा फूटा रोड था। अब तो सीरियसली काफ़ी अच्छा बना रखा है। तो हम चले थे ये अपना समालखा रेड लाइट तक, तो हमने चेक करा था कि ये कितना बन गया, कितना नहीं बना है, कैसे है, क्या है, क्योंकि एक कमेंट आया था मेरे को, उसने कहा था कि भाई अभी रोड पूरा हो गया है। कमेंट तो क्या आया था, वो मेरा ही दोस्त था पुराने पुराने उसका, तो वो कह रहा था कि अपने ऑफिस की साइड आना एक बार कभी, तो उस साइड में देखना गुड़गांव वाला रोड, ये जो अपना एन एच एट बोलते हैं इसको, तो ये बढ़िया बना दिया। हाँ चलो भाई ठीक है। तो इधर से देखो गाइस कितना बढ़िया, ये हमारे दो महारथी देखना कैसे जा रहे हैं। अबे भैया बात करने के लिए यही जगह मिली है क्या, कहीं रुक के बात कर लो। हाईवे पे देखो बाइक पे कैसे बात कर रहे हैं यार, सीरियसली गाइस इनके चक्करों में ही ना लोग बाग फिर ओवरटेक करते हैं, पीछे से हाईवे है, हाईवे पे से पीछे से कोई स्पीड में आ रहा ओवरटेक के चक्कर में जाते हैं, खासकर बाइक वाले, टू व्हीलर वाले। अब ये दो दो बंदे थे बाइक पे, ये आराम से धीरे धीरे अपनी मस्ती में बाइक बाइक पे बात करते हुए चल रहे हैं। अरे भैया हाईवे है हाईवे, तो वैसे बात करते हुए मत चलो, तुम सर्विस रोड पे चले जाओ, बात ही करनी है रुक के बात कर लेना आगे कहीं, मतलब इतना इंपॉर्टेंट है तो भैया एक वायरलेस वॉकी टॉकी ले लो, बात करते हुए चलो। तो देखो गाइस मतलब सीरियसली अच्छा लगा यार, काफ़ी चौड़ा चौड़ा रोड कर दिया, मतलब कि बहुत ही अच्छा था, जिसको बोलते हैं ना, हाँ मतलब यार मन खुश हो गया इस रोड पे आके। तो मुझे तो यार काफ़ी अच्छा लगा। आप अपना एक्सपीरियंस देना क्या है क्या नहीं, पहले क्या था और अब क्या है। अगर गाइस कोई पहले का एक्सपीरियंस पूछे तो बस को <laughs> क्यों पूछोगे यार, तुम्हें पता ही है पहले क्या रोड था, ये क्या नहीं था। मतलब कि इतना परेशान रहते थे, इतना कुछ रहता था और अब तो सीरियसली मज़ा आ रहा है। मेरे को तो काफ़ी मज़ा आ रहा है। मैं तो सोच ही रहा था मैं कंटिन्यूसली आगे आते टाइम की व्लॉगिंग करें, बट आते टाइम में सेम ही वही रोड है, फिर क्या व्लॉगिंग करनी। तो मैंने सोचा मैं चलो एक एक साइड की दिखा दें। ये जो साइड में आप रोड देख रहे हैं, ये समालखा रेड लाइट जो है उसको मतलब क्रॉस ना करें तो राइट में कई बार होता है जाम वगैरह होता है, तो ये नॉर्मल यहाँ से जाओ और सीधा निकलो। लेकिन अब सीरियसली जब मैं आगे गया ना तो मैंने एक चीज़ नोटिस करी, अभी रेड लाइट ही नहीं दे रखी यहाँ पे। ये जो मेन चौक है समालखा रेड लाइट वाला जिसको हम बोलते थे, तो इस पर अब देखना, आप भी देखो गाइस, इस पर कोई रेड लाइट ही नहीं है। ये अभी काम चल रहा है, ऐसी बात नहीं, नहीं लगाएंगे। ये देखो यहाँ पे मैं आ गया, इधर रेड लाइट ही नहीं है। ये मतलब जैसे तैसे अभी हाल फिलहाल चल रहे हैं लोग बाग। ये देख रहे हो क्या काम है, क्या क्या कांड कर रखे हैं। लगेगी, ऐसी बात नहीं, नहीं लगेगी, बट वही है, हाईवे है, कुछ कह भी नहीं सकते कि रेड लाइट होगी नहीं होगी, होनी तो चाहिए, हाईवे है भाई साहब, बिना उसके तो अच्छे से अच्छे काम हो जाएंगे यहाँ पे। बाकी गाइज आप बताओ कैसा लगा, आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye, love you.